हेलो साइटाल जी पे डिसकुशन को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग लाइसोजूम और वेक्योल पे चरचा करेंगे सबसे पहरी बात कि ये लाइसोजूम्स हैं क्या तो लाइसोजूम में ये मैंने कहीं भी सुरुवाती दौर में ये बात नहीं लिखी है कि इसे सुसाइडल बैग करते हैं हम लोग स्ट्रेट वे स्टार्ट लेंगे कि ये होगा कहां पे तो चुकि हम यूकेरियॉटिक सिल में देख रहे हैं तो बताने कि आवशिक्ता नहीं है कि ये यूकेरियॉटिक सिल में पाये जाएगा लेकिन एक प्राय बच्चों के दिमाग में कंक्योजन दिखाई पड़ता है कि लाइसोजोन क्या प्लांट सिल में है आंसर इस इन इफोमेटिव आंसर बहुत असपस तरीके से ये है कि हाँ प्लांट सिल में पी ये उपस्तित होगे तो ये तच्चे आप जवान से बस्तित को निखाल देजे कि ये पाये जाएगे ये आपको ये मस्च ओंड आप प्लांट सुथ हाँ प्रोकेरियॉटिक सिल में इससे तोर पे ये आपको नहीं दिखनी दा रहे प्रोकेरियोटिक सेल में लाइस जो होंगे वो नहीं दिखेंगे हला कि आपको ये बार बताई गई थी कि जो पेरी प्लास्म होगा वहां पे there are certain proteins जो protein functionally वैसी होते हैं जैसे लाइस जो जो होते हैं तो पहरी बात location को लेकर रही कि लाइस जो होंगे they would be found in eukaryotic cell prokaryotic cell में इस्षित और पे lysosome नहीं होने जा रहे हैं हाले कि periplasmatic space में there are certain proteins जो की lysosomal enzymes की तरह काम करते हैं इसके बाद जो गुद्दा आप लेंगे वो होगा कि इसकी इसकी characteristics कौन से होनी देखो, lysosome कभी भी एक membrane bound cytoplasmic organelle होता है and it will be rich in whether it is going to have acid hydrolysis, a number of acid hydrolysis और ये जो lysosomes होने हैं उनमें 50 not 50 acid hydrolysis क्योंकर स्थिति वहां पे उसकी हो ये जो acid hydrolysis होने हैं they are capable of hydrolyzing almost any type of bar molecule present in the cell लगवक किसे भी तरह के bar molecule को जो की cell में उपस थी थे हैं उनके उनको hydrolyze करने की शम्ता इन acid hydrolysis में होने जा रही हैं लेकिन एक बहुत important observation ये है कि भले ही lysosome के पास इस तरह acid hydrolysis का पूरा का पूरा combination है लेकिन इसके बावजूर भी cell is very stable structure अपर आसको ये फ़रा होता है कि अगर lysosome के पास इतने जारे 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 हैं इसका पाब आप hydrolyzing practically every type of substance within the cell तो फिर सरल इस टबले स्ट्रॉक्चिर के रूप में कैसे वहां दिखाई पड़ेगा तो इसका जवाब ये होगा कि latency of lysosome enzymes is actually responsible for that जो lysosome enzymes उनकी latency उसके लिए जिम्हेवार हैं, अब रही बात की लेटेंसी की खुद की वज़े क्या है? तो लेटेंसी ओफ एन्जाइम्स की वज़े यह है कि वल्ट दिम रस्रोंडड बाइं किसके द्वाए के द्वारे तो एक मेंब्रेन के द्वारे, लाइसलोम मेंब्रेन जो होगा, वो अब यहां पर एक मुद्दा और खड़ा होगा और वो यह उन्हीं जा रहा है कि जो Glysozomal Membrane होगा आखिर वो इस Glysozomal Membrane के ऊपर enzyme का उफर क्यों नहीं पड़ता उसमें आप नहीं देखिए घर कि वो Glysozomal Membrane जो होगा it will be having two types of proteins IZPA and IZPB जो lysosomal membrane होंगे they are going to have two types of protein IZPA and IZP-A और ये जो IZP-A और IZP-B होंगे उनके उपर lysosomal enzymes की कोई activity नहीं होने जा रही है तो characteristics पोगर समप करें तो कहेंगे कि ये membrane bound structure होगा जिसके अंदर acid hydrolysis मौजूद होंगे और acid hydrolysis जो होंगे उनकी तादार around 50 हो सकती है और ये जो different types of acid hydrolysis होंगे they are capable of hydrolyzing practically every type of biomolical which is present within the cell despite this observation इस observation के बावजूद भी its effect कि cell is very stable structure फ्रस्में ये ख़ड़ा होता है कि अगर lysosome में इतने सारे enzymes हैं जो कि practically हर तरह की compound को hydrolyze करने की चम्ता रखते हैं तो इतना stable structure की दूप में कैसे रहता है तो उसका जवाब ये दिया गया कि ये lysosomal enzymes latency दिखाते हैं ये सक्रियता नहीं दिखा पा रहे हैं अब रहा प्रस्में की लिटेंसी या निस्क्रियता की वज़र क्या है तो उसके पीछे कारब ये बताया गया है कि all these membranes are surrounded by a lysosomal membrane और ये lysosomal membrane जो होगा निस्वित तोब पर उनको साइफर प्लाजम के सीदे संपर्ट में आने से रोक देता है इसको अगर बच्चों को समझाने के लिए अगर कोई बात कही जाए तो ये कहा जा सकता है कि कहीं पे अगर किसी जू में जाएए और वहां में बहुत सारे जलेलेफ सामडिया वे रखे हुए है तो इसके बावजूद भी लोग आराम से उन सापर को देखते हैं और सब सुरक्षित वहां से निगल के बाहर आते है उसके पीछे बज़द ग्या है तो बज़द बड़ी सिंपल से है कि वो जो प्वाजनर स्नेक है उन प्वाजनर स्नेक्स को बाहर आने की अनुमत ही नहीं होती है जो एस्पटेटर्स हैं जो विजिटर्स हैं वो और उन स्लेक्स के बीच में एक निस्ट तोर पे partition होता है. ठीक, वही बात यहां पर कही जाएगे कि जो लाइसेज़बल इंजाएम्स होंगे, all of them have been surrounded by a membrane and that's why उनके लिए जो साइटो प्लाजमी कांटेंट होंगे उनको पर काम करना सम्हों नहीं होगा. लेकिन membrane पे उसका उसर क्यों नहीं पढ़ेगा, तो membrane पे उनका उसर नहीं पढ़ने के पीछे, existence of two types of proteins is actually responsible and these proteins are IZPA and IZPBA, यह दो तरह के protein जो होंगे, उस membrane में उबस्तित होंगे और इन हिन जोनों protein के उपर lysosomal enzymes की कोई activity आपको दिखाई नहीं पढ़ेगे, अब यहां से जो मुद्दा आएगा, वो यह होगा कि यह जो लाइसोजोम जो होंगे, उन लाइसोजोम के अंदर pH हमें साथ कम रहता है, फ्रस्न यह खड़ा होता है, कि pH कम कैसे होगा, तो naturally जवाब इसका यह होगा, कि लाइसोजोम के अंदर प्रोटॉम का अंदर से जाड़ा होगा, अब लाइसोजोम में प्रोटॉम कहां से आएगे, तो अगर हम यह कह रहे हैं, सबोस कि हमारे जोगार की बात कहीं जा रही है, कि यह जो है वो एक lysozome है तो यह जो membrane होगा इस membrane में आप पाएंगे कि बहुत सारा इन membranes में you will find कि यह number of proton pumps यहां के उपस्तित होने जारे है you will find कि यहां पे क्या होगा बहुत सारे proton pumps उपस्तित होगे और यह proton जो होगे वो बाहर से proton को lysozome के अंदर pump करेंगे तो naturally अगर proton साइटोप्लाज से अंदर की तरफ pump होगा अगर साइटोप्लाज से proton अंदर की तरफ pump होगा तो within the lysozome pH जो होगा वो घट जाएगा इसलिए हमनों करते हैं कि जो lysozome होगा उसका pH जो होगा कम होने जा रहा हो एक acidic compartment को represent करेगा तो उसी तरफ एक और मद्दा आप दिखिये जा कि जो lysozome होते हैं ते शोप polymorphism उनका विविद रूप होगा कोई particular shape आपे साइन नहीं कर सकते हैं तो इसको मैं ऐसे समझानी गोशिस करो कि ये polymorphिक इसलिए होते हैं because these lysozomes associate with different types of structure cell के अंदर कोई चीज़ अगर आई है या cell का ही कोई component अगर है तो उस तमाम तरह की चीज़ों के साथ जो lysozomes होंगे देविल associate और जिसके साथ वो associate करेंगे वो ऐसा ही रूप वो क्या करेंगे ले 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 लेगे आप कह सकते हैं कि एक ऐसे politician के रूप में ये है जो अलग-अलग political parties के साथ associate करता है अगर वो leftist किस left party में है तो इससी तोर पे उसका पूरा ideological चोला जो होगा वो होने जा रहा है कैसा तो वो वो बिलकुल left की तरह बात करेगा अगर वो किसी centrist party में है तो वहां की बासा वो बोलेगा अगर किसी right wing party ये तरफ वो चला गया तो अगर उसकी बासा बदल जाएगी तो चुकि लाइसोजूम जो होगा वो एक ऐसे जिस किसी तरह के structure के साथ associate करेगा उसी structure के रूप ही अपने shape को भी change कर लेगा and that's why we say कि लाइसोजूम जो हैं वो अपना रूप बदलते हैं या लाइसोजूम जो हैं वो polymorphism दिखाते हैं excuse me दूसरी जो बात आएगी कि types तो तो कभी में लाइसोजूम के दो type हम लो कहते हैं तो primary होगा दूसरा secondary लाइसोजूम होगा primary लाइसोजूम के अगर बात करें तो उसका यह होता है कि जब लाइसोजूम बना endoplasmic reticulum और गौजी वड़ी की मदद से जो लाइसोजूम बनेगा and such lysosome would be having one or a few acid hydrolases वाली जो endoplasmic reticulum और गौजी वड़ी की मदद से जो लाइसोजूम बनें और उन लाइसोजूम में one or a few types of acid hydrolases से फ़गर होंगे तो उनको आप लोग कहेंगे कि यह क्या है we refer to them as primary lysosome यहां पे ध्यान दीजिएगा मैंने का to one or a few types of acid hydrolases इसमें ऐसा नहीं होगा कि यहां लोग ने कहाते हैं 50 acid hydrolases are there तो कुछ इस तरह के बात यहां पे आपको दिखाई नहीं पढ़ने जारी है कुछ इस तरह की बात आपको यहां पे नहीं दिखाई पढ़ने जारी है और दूसरा जो मुद्धा आप यहां लेकर के देखिएगा तो यह होगा कि यह ऐसे enzymes होने जा रहे हैं इनके पास जो enzymes होंगे obvious है कि they will be synthesized on ribosomes और ribosomes से फिर reaction synthesized होने के बाद transfer की जाएंगे endocrine, reticulum, रोगवल्जी वर्डी के मार्जन से जो मैंने अभी आपको का तो primary lysosome तभी कहेंगे जब तक ये lysosome बनने के बाद सीधे तोर पे associate नहीं कर रहा है किसी ऐसे सबस्तान से जो बाहर जे अंदर लाये गया है या cell के किसी non-functional structure के साथ जब तक lysosome किसी अनियरशना के साथ associate न करे वो primary lysosome होगा obvious है कि secondary lysosome की बरबासा यहीं से निकाए जाएगी secondary lysosome वैसे lysosome तो कहेंगे जो की primary lysosome था लेकिन जो किसी endocytosis के बाद associate कर गया है या किसी SSL structure के साथ associate कर गया है which is no more functional तो अगर primary lysosome किसी endocytosis के द्वारा levy substance के साथ जुड जा या cell के किसी structure को जो की non-functional है उसको nest करने के लिए जुड जा उसके साथ तो उसे कहेंगे कि ये क्या होगा secondary lysosome होने जा रहा है ये जो secondary lysosomes होते हैं ये secondary lysosome को आप लेकर के देखें अंदर ये विल फाइंड कि ये तीन प्रकार के होने जा रहे हैं एक होंडों कहेंगे कि atrophagosome या lyastid vachyol है तो गहोंगो जो phagosome जो बनते हैं phagosome का मतलब वो original phagocytosis के बाद बनती है उस phagosome के साथ धिल सारा ये जो होगा primary lysosome जो होंगे associate करेंगे तो phagosome के साथ अगर primary lysosome associate करते हैं तो उनके association की वेज़े से we'll find की diastid vachyol या heterophagosome का formation होगा जो primary lysosome के enzymes होंगे इससे तोर पे जब वो phagosome के साथ जोडेंगे तो अगर जितने तरह के भी primary lysosome जो है suppose 20 अगर primary lysosome जो रहे हैं और वहाँ पे अगर वो दो-दो तरह के ही acid hydrolases अगर रख रहे हैं तो उस secondary lysosome जोस कौन लोग hetero phagosome करें उसमें at least 20 beats multiplied by 2 यानि 40 acid hydrolases वहाँ पे आपको दिखाई पड़ेंगे जैसे मैं यहाँ पे दिखाने इनकोस कर रहा हूं कि plasma membrane is there और invagination हो रहा है यहाँ पे यह invagination आपको दिख रहा है और यह जो invagination होगा इस invagination के बाद यह रचना जो होगी that will be known as phagosome इस रचना को कहेंगे कि क्या है phagosome है और यह जो चोटी-चोटी रचना हैं इनी चोटी-चोटी रचनाओं को हम लोग कहेंगे कि they are primary lysosome यह primary lysosome है तो hetero यह जो phagosome होगा उस phagosome के साथ यह जो phagosome होने जाना है इस phagosome के साथ लेकर के आप देखें कि there will be association of number of primary lysosome तो यह जो resultant structure होगा यह जो resultant structure होगा उस resultant structure को लेकर के आप देखें तो उसी को गहेंगे यह क्या hetero phagosome है background सब इनकुल clear है कि जो phagosytosis के बाद जो phagosome बना उस phagosome के साथ धेट सारा primary lysosome associate करेगा and the result structure is entro phagosome या digestive vacuole उसी को कहेंगे कि यह digestive vacuole होने जा रहा है अब उसमें यह जो तमाम enzymes जो lysosomal वहां पे मौदूद है they will try to hydrolyze the substance that has been taken within the cell. Cell के अंदर जो चीज़ आई है उसको तोड़ने की courses की जाएगी with the help lysosomal enzymes लेकिन यह जो lysosomal enzymes जो काम करेंगे क्या जरूरी है कि उस substance को पुरी तरह hydrolyze कर दें इसका answer हाई या ना दोनों में यह संभा है कि पुरी तरह hydrolyze में हो जाए यह भी संभा है कि उसका कोई resistant core राजा है कोई एक हैसा हिस्सा राजा जो digest नहीं हो तो अगर ऐसा हुआ कि जो residue जो जो हिस्सा बचेगा जिसकी further hydrolysis संभा नहीं होने जा रही है तो उसको कहेंगे कि यह residual body होगा तो यह जो होगा जिसे हेट्रोफेगो सोम आप कहने जा रहे हैं वो हिट्रोफेगोसोम यह जो आपने कहा और हिट्रोफेगोसोम के साथ यह जो residual body आप कह रहे हैं यह दोनों जो होगे इन दोनों को आप लोग कहेंगे कि यहार secondary lysosome तो residual body के बारे में आप याद रहे हैं incomplete digestion of the substance that has been taken within during phagocytosis अब एक और बार रहे हैं that is cytolysisosome और autophasic vacuole cytolysisosome और autophasic vacuole ते वोसल में ऐसे बहुत सारे organelles हैं जो खुछ समय के बार काम करना बंद कर देखते हैं तो ऐसे organelles जो अब और काम करनी के सती में नहीं हैं उनको भी primary lysosome की मदद से hydrolyze किया जाएगा इस बाद को तो रासा आगे हम लोग इस्थार गेंगे तो अगर कोई cytoplasmic organelles है जो काम नहीं कर रहा है तो उनका association primary lysosome से जो होगा तो इस association की वज़े से you'll find formation of secondary lysosome that'll be known as cytolysisosome या autophasic maccure तो secondary lysosome की ये तिनों type होने जा रही हैं अब यहां से जो मुद्दा आएगा वो भी जा रहा है कि कौन से functions या roles होने जा रहे हैं lysosomes के तो lysosome का सब से पहला function हम लोग लोग लेखेंगे वो होगा intracellular direction तो बहाँ सारी चीज़ें से इंदर प्रिवेश्च करती हैं और उन कमान चीज़ों को lysosomal enzymes क्या करेंगे they will hydrolyze दुसी तरफ आटो फाजी जो नहीं कुछ तर भाल मैं आप से कह रहा हुता कि अगर आप खलबना दीजे कि इसे सेल के अंदर ये जो है वो एक mitochondrion है और ये mitochondrion अब functional नहीं है it is no more functional तो अगर ये functional नहीं है तो पहला काम ये होगा कि it will be surrounded by इसको घेरा जाएबा किसके दौरा जैसे मैंने कहा कि ये एक non-functional mitochondrion हो गया it is non-functional mitochondrion और इसको surround किया गया membrane of इसको घेरा गया membrane of ACR smooth endoplasm गेरा गया और अब इसका association होगा इसका association इसके साथ associate करेगा association of डेशारे primary lysozome इसके साथ associate करेगे अब जो ये primary lysozome associate इसके साथ करने जा रहे हैं जैसे ये सब primary lysozome है जो इसके साथ associate करने जा रहे हैं अब इसके अंदर मैंने आपको कहा था कि ये lysozome उपस्तित होगा lysozome नहीं माइटोकांट्रिया निफंसनल माइटोकांट्रिया इस देर और ये प्लाजमा अंद्रेड रहा तो ये जो resultant structure फॉर्म करने जा रहा है ये जो resultant structure फॉर्म करने जा रहा है इसी resultant structure को जो कहेंगे कि ये resultant structure जो है ये कहलाएगा कि ये साइटो लाइसोजोम है और अब ये जो लाइसोजोम होगे मैं जोबारा रिपीट करूँ कि ये सेल का कोई हिस्सा है उसके अंदर ये जो माइटोकॉंड्रियन था फंक्शनल नहीं तो first of all it will be surrounded by membrane that has been derived from smooth endoclasmine reticulum और जैसे ही ये surround किया जाएगा it will be associated number of primary lysosomes बहाँ सारे primary lysosomes इसके सांथ associate करेंगे and the resultant structure is इसी रचना को हम लोग कहने जा रहे हैं कि ये क्या है cyto lysosome है we refer this structure as cyto lysosome इसी रचना को कहेंगे cyto lysosome होगा और जो enzymes होने थी जन्यान सुट एक तपॉन this non-functional mitochondria और नेचर भी अगर ये mitochondria जो mitochondrian था अगर वो functional नहीं है और lysosomal engines उसको hydrolyze करके simple जो monomers उसको में अगर convert कर देते हैं तो निससे तोर पे ये एक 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 ऐसी प्रिक्रिया होगी जो कि renovation और turnover of cellular component group में देखी जाएगी अगर कोई structure non-functional हो गया है तो उसको बनाने में जितनी भी तरह के बहाँ molecule लगे हुए हैं अगर उनको simple monomeric form में अगर release कर दिया जा तो फिर naturally उस particular substance पर इस्तमाल करके फिर कोई दूसरी नहीं रचना बनाई जा सकती है इसी को हम लोग कहेंगे कि यह क्या है normal innovation और turnover cellular component का कहला है और यह बख़वी काम यह काम बख़वी पूरा किया जाएगा license की मदद से क्रिनोफास ही एक दूसरी प्रक्रिया होगी तो कई सारी सब्सक्राइब से ऐसे बनते हैं जिनके जिनका synthesis उस अमाउंट से जादा हो जाता है जितनी आश्यक्ता है कि अगर बन गया तो जो जो surplus amount होगा, जो additional amount होगा, that additional amount would be hydrolyzed by lysosomal enzymes. तो अगर कोई security substance जादा बन गया, requirement से जादा बन गया, तो जो surplus amount होगा, उसको hydrolyzed कर गेंगे. तो अब यह से कि यह bestress को avoid करने का तरीखा होगा, और इसी प्रेक्रिया को क्रिनोफाजी कहेंगे, और यह काम भी lysosomal enzymes की मदद से किया जाएगा. आगे रोल को लेकर के देखें, तो आप देखेंगा, कि जो हमारा thyroid gland होता है, उसके दोरा जो दो hormone release किये जाते हैं, T3 and T4, यह जो T3 and T4 होंगे, tri-idothyronine and tetra-idothyronine, जो की thyroid के hormones है, तो जब इनकी synthesis होती है, तो they remain associated with thyroglobulin, यह thyroglobulin के साथ जुड़े हुए रहते हैं, तो जब यह hormone बन गहें, तो they have to be separated, उनको separate करना होगा thyroglobulin से, और उनको separate करने का काम जो होगा, वो किया जाएगा, इन्हीं lysozomal enzymes की मदद से, दुजी तरफ आप mil gamit में लेकर के देखेंगे, कि mil gamit में जो head होता है, his head में ecrosome होगा, and this ecrosome is a specialized lysozome, इस ecrosome formation में गोल्धी बड़ी की होगी का है, और ecrosome जो होगा, that will help in fertilization, लेगे, अभी हम लोग से देखें कि आकर ये ecrosome हैं क्या, तो ecrosome जो होगे, उनकों लोग गहेंगे कि दिया, is specialized lysozome, उसके तरिक आप लेकर ये देखिएगा, कि plant में जब germination होता है, तो germination के समय जो storage product होगा, that storage product has to be hydrolyzed, और जब hydrolyzed करेंगे, तो monomers release होगे, those monomers can be used as respiratoris of straight, उनको respiratoris of straight के रुप में इस्तमाल किया आजा सकता है, और they may be used for synthesis of new type of macromolecle, इसको आप ऐसा समझेए कि आपके भबा का कुछ investment है, या bank balance है, या fixed deposit है, तो इस fixed deposit को तोड़ा जाएगा, इसके नहीं की ख़ट जाएगा, इसके नहीं को उसको कहीं पर wasteful expenditure उसका करना है, उस storage को इसलिए तोड़ा जाएगा, उस switch को इसलिए तोड़ा जाएगा, ताकि उस रिकम के इस्तमाल करके, मकान या गोई भी बड़ा काम किया जा सके, exactly, उसी तरह से seed के अंदर जो storage product होंगे, उन storage product को इसलिए जाएगा, इसके मदद से hydrolyze करेंगे, hydrolysis के बाद जो चीज़ रिलिज होगी, उसका इस्तमाल है, जो source of energy करेंगी, या फिर उन monomers के इस्तमाल के दौरा, complex organic compound जो होगा, उसको नहीं तरह के complex organic compound को synthesize किया जाएगा, तो ये बाद बिल्गुल दिमाल से निकाल जीजिए, जी plant mitochondria जो है, plant के अंदर, lysosome नहीं होगा, plant cells में भी बाद ये lysosome साथ को दिखाई, पढ़ेंगी, उसके बाद फाइनली जो तथ्थे आता है, वो ये है कि extracellular material को भी idealize कर सकता है, cells को भी नस्ट कर सकता है, कास करके metamorphosis में, और उसमें tadpole larva is very good example, जो frog है, उसको जो larva होता, उसको tadpole larva करते हैं, and that is a larva has tails and external gills, लेकिन अगर frog को लेकर के देखें, तो उसके पास pooch भी नहीं है, उसके पास gills भी नहीं हैं, तो आखिर metamorphosis में हुआ क्या, तो metamorphosis के कम में इन चीज़ों को mist कर दिया गया, इन चीज़ों को degrade कर दिया गया, ये काम किस ने किया, तो इससे तोर पे ये काम, lysozones की मदद से किया गया, दियार दरोल्स अफ लाइसोजों, अब रही बाद की, lysozones को बच्चे प्राया, याद करते हैं कि ये सुसाइडल बैग है, इसको खोजने वारे जो डी-डुए थे, डी-डुए सर ने इसको कहा था, कि ये सुसाइडल बैग होगा, और ऐसा इसलिए जात हैं कि एपप्टोसिस में, इसकी भूमिका देखी गई थे, एपप्टोसिस में इसकी भूमिका देखी गई थे, एपप्टोसिस का क्या मतलब होता है, तो देखे रहा कि एपप्टोसिस का मतलब होता है, प्रोग्राम्ड सेल्टित, अप्प्टॉसिस के बात अगर करें तो इसे हम लोग कहते हैं अप्प्टॉसिस के बात अगर करें तो इसे हम लोग कहते हैं कि ये प्रोग्राम्ड सेल डेथ इसे कहेंगे कि ये प्रोग्राम्ड सेल डेथ तो यहाँ पर मैं आप से ये कह रहा हूँ इसके भूमिका देखी थी तो सबस्क्राइब यह पाया गया कि इसकी इतनी significant भूमिका नहीं है उसके अत्रिक एक और बात दिखाई पड़ी कि और भी बहुत सारे functions के carry out करता है तो to say that it is a societal back इसलिए इसको बहुत जादा अब तवजूर नहीं दे जाती है बट स्टिल इसकूल में जब कभी भी परश्ण बनते हैं तो इसी बात से बनते हैं कि एक societal back किसको कहेंगे हाले जिए मैं इस बात से agree पहले भी नहीं करता था और इसके बिचे scientific reason यही है कि जितनी बड़ी भूमिका अपर प्रोसेस में सोची जाती थी उतनी बड़ी भूमिका नहीं है और लाइसेजों के कई सारे vital functions जो हैं वो पूरे किये जाते हैं अब यहां से एक और रचना होगी जिसमें अम्रों तोरी से बाचत करेंगे और इस प्लांट से लिए अब बहुत सारे प्लांट के साइटोप्लांज में तुम देखोगे कि एक इन लाज्ट मेंबरीन बांड स्ट्रक्शर प्रिजेंट होता है जो कि साइटोप्लांज के एक बहुत बड़ा हिस्सा उतुपाई करता है अगर आप इसको लेकर के थोड़ा देखें तो आप यह पाईएगा कि अगर इस हम ड्रॉप करें कि कोई एक प्लांट से लिए है तो इस प्लांट सेल में ये एक हिस्सा तो सिल्वाल का हो गया इसके बाद का एक हिस्सा अगर आप ड्रॉप करें तो ये पार्ट होने जा रहा है प्लाजमा मेंब्रेन का और ये हिस्सा हो गया नियूक्लियस का अब आप लेगर के देखिएगा कि इसमें प्रॉमिनेंट कोई रचना इस तरह की मेंब्रेन बाउंड आपको दिख सकती है तो यह जो prominent membrane bound रचना होगी इसको vacuole कहेंगे इसका जो membrane होगा उस membrane को tonoplast कहेंगे और इसके अंदर जो content होगा उस content को हम लोग cell sap बोलेगे तो मैंने कहाँ कि plant sil में, बहाँ सारे plant sil में, cytoplas ते एक बढ़ा हिस्सा जोगा इसके अंदर जो तरह बदाथ होगा, we refer to that one as sil sap, अब यह जो vacuole होगा वो आखिर होगा क्या, तो it will be a storehouse of a number of solute sil के अदर जो solutes होगा उनका, storehouse होगा, कई micro molecule वहाँ पर रखेगा, इसमें कई ions हो सकते हैं, sugars होगा, amino acids हो सकते हैं, कुछ polysacrite या protein भी हो सकते हैं, जो बात कहीं गई, कि अलग जो तरह का solute या micro molecule हो सकता है, तो protein और polysacrite जैसा polymer भी हो सकते हैं, और amino acid और sugar जैसे compound भी वहाँ पर उबस्तित हो सकते हैं, इसके अदरीक इसमें toxic substances की भी storage हो सकती है, लेकिन ये toxic substances जो होगे, क्यों वहाँ store किये जाएगे, तो toxic substances की storage वहाँ पर इसलिए किया जाएगा, क्योंकि वो substance उसके defense mechanism के रुप मे बचाएंगे, दूसरे जो harmful agents उसको infect करने आ रहे हैं, fungus या कोई दूसरा इस तरह का, तो उससे उसकी रक्षा की जाएगे, या अगर हर्वी वही हो रहा है, तब भी इस तरह के toxic substances का storage जो होगा, उस पौदे की जान बचाने के लिए important role पे करने जा रहा है, अब एक और चीज byproduct या waste बनता है, how those substances would be released from the plant body, तो plant body से उस तरह के metabolic waste को या byproducts को निकालने का अलताम जो होगा, वो vacuole करेगा, मैं फिर repeat कर दो, कि plant में excretory, organ का या system का कोई concept तो है नहीं, और metabolism में सिर्फ useful compounds ही बने, ऐसा भी नहीं होगा, बहाँ सारे compounds ऐसे होगे, जो byproduct होगे, which are no more useful, या which are not useful, तो क्या plant उनको हमेशा store किये होगे रहेगा, इसका answer है नहीं, those substances have to be removed from the plant, और उनको remove करने के लिए जो रचना प्रकृति ने बनाई, उसी रचना को हम लोग vacuole का नाम देंगे, दूसरी बात हैं कही नहीं, इसमें मैंने tonoplast कहा, या सिल्साइब कहा, या बात तो अलेडियों में लोग देख चुके हैं, लेकिन tonoplast में आप देखिएगा, कि बहुत सारा active transport system मौदूद होगा, तो जब कभी में लोग ये कहेंगे कि tonoplast को है active transport system, तो रिस्वित पॉर्पिस मतलब होगा कि energy के expenditure के द्वारा कई सारे ions को vacuole के अंदर लाया जाएगा, ions के vacuole के अंदर लाया जाने की वज़े से, उन आयन का concentration उसके अंदर बाहर के, तुल्ना में concentration उसका जादा होगा, water potential लीचे जाएगा, और ऐसे इस city में vacuole के अंदर endosmosis होगी, पानी उसके अंदर आएगा, पानी के अंदर आने के वज़े से turgor pressure डेवलप करेगा, और य आएगा की, से लवाल पे अंदर से एक प्रेशर बरेगा, और से लवाल उटेंड टेंड टू स्ट्रेच, से लवाल स्ट्रेच करने की कोशिस करेगा, तो जो प्लांट से का volume जो भड़ता है, प्लांट से में जो enlargement दिखाई पड़ती है, उस enlargement के लिए जो turgor pressure उसका exert होना इसलिए किया जा रहा है क्योंकि वेक्योल के अंदर धेर सारा पानी एंड उसमोसिस को दोरा आ गया, अब जो वेक्योल होगा, उसमें धेर सारा पानी कैसे आया, तो वहां पे आएंस का कंसंट्रेशन एक्टिव पंपिंग की वजह से बढ़ गया, और जब आएंस बढ़े अंदर की तरफ आकर के तर्गर बढ़ा देगा, और तर्गर बढ़ा तो मैंने काने कि सिल्वाल स्ट्रिच होगा, और सिल्वाल के स्ट्रिच होने की वजह से प्लांट सिल का वॉल्यूम जो होगा, तो ये एक बहुत महतुपण भूनिका है, ये तथ्थे आपको दिमाग म रखना होगा, जो प्रोटोजोंस प्रोटिस्ट हमाँ पर आपने करके दिखियेगा, कि कंट्रेक्टाइल वैक्योल और ये जो कंट्रेक्टाइल वैक्योल होगे हैं, और ये तो कंट्रेक्टाइल वैक्योल होगे हैं, और ये तो कंट्रेक्टाइल वैक्योल की भूमिका हो जा रही है, and finally, इसके इतिहास पे अगर आए, तो इस प्लेंजेनी जो थे वो उनोंने कंटिटाइल वेक्योल की डिस्केवरी की थी, और दोजार दिन जो थे उनोंने इसको, उसी रिस्मा को वेक्योल का नाव दिया था, श्लाइडर ने इस्टर्ण का इसमाल प्लांट सेल में किया तो डिस्टिंजेस अस्ट्रक्शर वेस्टर्ण सेफ फंगर इस्टर्ण दी प्रोटोप्लास्म और डीवरिज के दौरा, जो मेंब्रेन वेक्योल को सराउंड करता था, उसको टोनोप्लास दिया गया है मारवार ये बात करता हूँ, कि इतिहास में अगर रुचे हो तो जरूर देखिए, लेगिन मैं हमेशा इसको टॉपिक के अन्द्वे बताता हूँ, टॉपिक के अन्द्वे बताना एक प्रतिक आत्मक तरीका है, और मैं ये सुनिश्चत करने के कोशिस करता हूँ, कि तयार करते बत इतिहास सबसे बाग में आना चाहिए, इतिहास को आपकी त्यारी को गिलबी नहीं बनाना चाहिए, ऐ기에, इसका मतलब सीधा सराय, आगर सीधी सरल भासा नें कहएं, तो जो मुक्य बताएं, इसके पहले जो बते इतिहास करतृत जो बताई गईगें, जो उसके लोक बाचित हम लोग करे लिए अपना बहुत बहुत क्याल रखिए जम क्यों पढ़ाई काई करते लिए फिर मिलते हैं अगले में Thank you